Hello friends, career point education के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर आपका स्वागत है। आज की क्लास में हम H E M M operator यानी कि heavy earth moving machinery operator के जो सिलेबस दे रखा है उसके अकॉर्डिंग हम क्लास करने जा रहे हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं सिलेबस में कि पहला टॉपिक हमारा दे रखा है elementary knowledge of diesel engine और पेट्रोल इंजन। तो उसका पहला टॉपिक हमने पिक किया है elementary knowledge of diesel engine. तो इस पर आधारित जो भी हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उसको हम आज आज हम कवर करेंगे, क्योंकि परीक्षा बहुत ही जल्द होने वाली है N C L की रिक्रूटमेंट एग्ज़ाम। तो उस पर्पज़ से अगर देखें तो हमारी यह क्लास आज की बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान से देखिएगा और इसके क्वेश्चन उम्मीद है परीक्षा में ज़रूर आएंगे, तो आप अच्छे से कीजिएगा। चलिए देखते हैं, आगे बढ़ते हैं अपनी आज की क्लास की ओर। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियोज़ के अपडेट आपको मिलती रहे। ओके, तो चलिए देखते हैं हम आज का अपना पहला क्वेश्चन। निम्न में से पिस्टन के किस भाग पर डिफ्लेक्टर होता है? क्लियर, हमारी जो क्लास है वो किस पे किससे आधारित है? डीजल इंजन और पेट्रोल इंजन पर आधारित है। जिसका पहला क्वेश्चन क्या है, निम्न में से पिस्टन के किस भाग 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 पर डिफ्लेक्टर लगा होता है? क्लियर, ऑप्शन देख रखा है क्राउन, स्कर्ट, निचले भाग में या फिर ए प्लस बी दोनों। तो पिस्टन के किस भाग में डिफ्लेक्टर लगा होता है? क्राउन में, ठीक ना। जो पिस्टन में क्राउन लगा होता है वहीं पर क्या होता है, डिफ्लेक्टर लगा हुआ होता है। तो हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? Option A crown. Clear, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। किसके द्वारा पेट्रोल इंजन का वायु ईंधन अनुपात नियंत्रण किया जाता है? किसके द्वारा पेट्रोल इंजन का वायु ईंधन अनुपात नियंत्रित किया जाता है? ऑप्शन दे रखा है फ्यूल पंप द्वारा, गवर्नर द्वारा, इंजेक्टर द्वारा या कार्बोरेटर द्वारा। तो जो वायु पेट्रोल इंजन का वायु ईंधन अनुपात होता है वह नियंत्रित किया जाता है कार्बोरेटर के द्वारा। क्लियर, किसके द्वारा? कार्बोरेटर के द्वारा। हमारा सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी, कार्बोरेटर के द्वारा। क्लियर, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। दो स्ट्रोक इंजन यानी टू स्ट्रोक इंजन की तुलना में फोर स्ट्रोक इंजन में लुब्रिकेटिंग ऑयल खर्च होता है। जो टू स्ट्रोक इंजन होता है उसके कंपैरिजन में जो फोर स्ट्रोक इंजन होता है उसमें लुब्रिकेटिंग ऑयल जो होता है वह ज़्यादा खर्च होता है, समान खर्च होता है या फिर कम खर्च होता है, या चौथा ऑप्शन दे रखा है इनमें से कोई नहीं। तो आपको बता दें जो टू स्ट्रोक इंजन होता है उसके कंपैरिजन में फोर स्ट्रोक इंजन में लुब्रिकेटिंग ऑयल की जो खपत होती है वह क्या होती है? कम होती है, ठीक ना। तो सही आंसर क्या होगा इसका? ऑप्शन सी, कम ऑयल खर्च होता है। क्लियर, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सबसे अधिक हल्का और वाष्पशील द्रव ईंधन निम्न में से कौन सा है? सबसे हल्का और वाष्पशील, ऑप्शन दे रखा है पेट्रोल, डीजल, गैसोलीन या कोई नहीं। तो जो सबसे हल्का और वाष्पशील द्रव ईंधन है वह क्या है? गैसोलीन है, ठीक ना। क्या? गैसोलीन है जो सबसे हल्का और वाष्पशील द्रव ईंधन है। तो हमारा सही आंसर क्या होगा इसका? Gasoline, option C. Clear, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से पिस्टन द्वारा एक स्ट्रोक में खाली किया गया आयतन क्या कहलाता है?
ध्यान दीजिए, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पिस्टन द्वारा एक स्ट्रोक में खाली किया गया आयतन, एक स्ट्रोक में जितना एरिया फिल ब्लैंक होता है उसको क्या कहा जाता है? Compression ratio, piston displacement, displacement आयतन या फिर कोई नहीं। तो जो भी स्ट्रोक एक स्ट्रोक में खाली किया जो आयतन होता है उसको बोलते हैं डिप्लेसमेंट आयतन, डिप्लेसमेंट वॉल्यूम। क्लियर, ऑप्शन सही होगा ऑप्शन सी, डिस्प्लेसमेंट आयतन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्रूड ऑयल किससे बनाए जाते हैं? क्रूड ऑयल किस चीज़ से बनाए जाते हैं? तो ऑप्शन दे रखा है पेट्रोल से, डीजल से या गियर ऑयल से। चौथा ऑप्शन दे रखा है ऑल the above. तो जो क्रूड ऑयल होते हैं वह इन सभी चीज़ों से बनाए जाते हैं, ठीक ना। पेट्रोल, डीजल और गियर ऑयल सभी का यूज़ करके बनाए जा सकते हैं। तो हमारा सही आंसर क्या होगा? All the above. Clear, crude oil सभी से बनाए जाते हैं, ऑप्शन सही होगा डी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इंजन के अधिक गर्म होने का क्या कारण है? अगर इंजन हमारा ज़्यादा गर्म हो रहा है तो उसका क्या रीज़न हो सकता है? इंजन का जाम होना, वॉल्व टाइमिंग गलत होना या प्री इग्निशन। ठीक, अब चौथा ऑप्शन दे रखा है उपरोक्त तीनों। तो अगर इंजन हमारा ज़्यादा गर्म हो रहा है तो इसका तीनों रीज़न सही है, या तो इंजन जाम हो सकता है, वॉल्व टाइमिंग गलत हो सकती है और प्री इग्निशन भी एक रीज़न हो सकता है। तो इंजन के अधिक गर्म होने का ये तीनों ऑप्शन सही होंगे। तो हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन डी, उपरोक्त तीनों। क्लियर, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से किस कारण से तेल की खपत अधिक होती है? ठीक, अगर हमारा इंजन है तो उसमें तेल की खपत किस रीज़न से ज़्यादा हो सकती है? बेयरिंग ख़राब होने से, बाहरी लीकेज होने से, मिश्रण रिच होने से या फिर उपरोक्त सभी। तो ये तीनों रीज़न सही हैं जिसके कारण हमारे इंजन में तेल की खपत ज़्यादा हो सकती है। बेयरिंग भी ख़राब हो सकते हैं होने के कारण हो सकता है, बाहरी लीकेज से भी हो सकता है और मिश्रण रिच से भी हो सकता है। तो हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। क्लियर, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। किस इंजन की दक्षता कम होती है? किस इंजन की दक्षता कम होती है? इंजन दो प्रकार के होते हैं, या तो वो अंदर अंतर्दहन इंजन होगा या फिर वो बहिर्दहन इंजन होगा। तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि किस इंजन की दक्षता, उसकी जो एफिशिएंसी होती है, किस इंजन की कम होती है, जिसमें अंतर्दहन इंजन होगा वो या फिर बहिर्दहन इंजन होगा वो। तो जिसकी किस इंजन की दक्षता कम होती है? बहिर्दहन इंजन की दक्षता कम होती है। क्लियर, ऑप्शन बी सही होगा, बहिर्दहन इंजन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से पिस्ट निम्न में से पिस्टन में सबसे पहले क्या लगा रहता है? जो पिस्टन होता है उसमें सबसे पहले किस चीज़ का यूज़ किया जाता है? पिस्टन रिंग का यूज़ किया जाता है, कंप्रेशन रिंग का किया जाता है या फिर ऑयल रंग रिंग का किया जाता है। तो जो पिस्टन होता है उसमें सबसे पहले क्या लगा होता है? कंप्रेशन रिंग लगा होता है। क्लियर, ऑप्शन बी सही होगा, कंप्रेशन रिंग। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
निम्न में से किस कारण से इंजन ऑयल जलने लगता है? ठीक है, इंजन ऑयल किस कारण से जलता है? ऑयल रिंग घिस जाने से, कंप्रेशन रिंग घिस जाने से, या फिर पिस्टन पिन घिस जाने से। तो इंजन ऑयल घिसता है किसके कारण, जलता किसके कारण है? कंप्रेशन रिंग के घिस जाने से, ठीक ना। सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी, कंप्रेशन रिंग घिस जाना। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस कारण से इंजन ओवरहीट होता है? इंजन के ओवरहीट होने के कारण क्या होता है? तेल गाढ़ा हो होना, फ्यूल का खराब होना, पानी कम होना, या फिर कोई नहीं। तो अगर हमारा इंजन ज़्यादा ही ओवरहीट हो रहा है तो उसका रीज़न होगा पानी कम होना, ठीक ना। सही आंसर होगा ऑप्शन सी, पानी कम होना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इंजन ऑयल जलने से कौन सा धुआं दिखाई देगा? अगर इंजन ऑयल जल रहा है हमारा तो जो धुआं निकलेगा वो कैसा होगा? काला होगा, सफ़ेद होगा, अत्यधिक काला होगा, फिर कोई नहीं। तो अगर इंजन ऑयल जल रहा है हमारे इंजन, इंजन में तो वो धुआं जो होगा अत्यधिक काला होगा, बहुत ही ज़्यादा डार्क ब्लैक कलर का क्या धुआं निकलेगा। क्लियर, सही आंसर होगा इसका क्या? अत्यधिक काला, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, समान आकार के लिए समान आकार के लिए द्विघात स्ट्रोक इंजन, ठीक ना, टू स्ट्रोक इंजन द्वारा उत्पन्न शक्ति सैद्धांतिक रूप से चतुर्घात इंजन की तुलना में। तो अगर समान आकार के लिए जो टू स्ट्रोक इंजन की द्वारा उत्पन्न शक्ति होगी वह थ्योरेटिकल फोर स्ट्रोक इंजन की तुलना में क्या होगी? उसके बराबर होगी, उसकी दोगुनी होगी, उसकी आधी होगी, या फिर चार गुनी होगी। तो वो किसकी होगी, कितनी होगी? वह उसकी दोगुनी होगी, ठीक ना। टू स्ट्रोक इंजन द्वारा उत्पन्न शक्ति जो होगी वह चतुर्घात इंजन की तुलना में कितनी होगी? दोगुनी होगी। क्लियर, ऑप्शन क्या सही होगा इसका? ऑप्शन बी सही होगा। क्लियर, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। वॉल्व हमेशा बंद स्थिति में रहता है। वॉल्व हमेशा बंद स्थिति में रहता है केम सॉफ्ट के द्वारा, क्रैंक सॉफ्ट के द्वारा, स्प्रिंग के द्वारा, या फिर रोकर आर्म के द्वारा। तो जो वॉल्व होता है वह हमेशा किसके कारण बंद स्थिति में रहता है? स्प्रिंग के कारण, ठीक ना, स्प्रिंग द्वारा बंद स्थिति में रहता है। सही आंसर होगा इसका ऑप्शन सी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्रैक पिन होता है, क्रैक पिन क्या कैसी है, उसका शेप कैसा होता है? गोल होता है, अंडाकार होता है, घनाकार होता है, या फिर सभी प्रकार का होता है। तो जो क्रैक पिन होती है वो बता दें आपको वह कैसी होती है, वह अंडाकार होती है। क्लियर, ओवल आकार में होती है। ऑप्शन सही होगा इसका ऑप्शन बी, अंडाकार। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। पेट्रोल को शुद्ध किया जाता है, जो पेट्रोल होता है उस अपने शुद्ध रूप में आने से पहले उसमें किस विधि के द्वारा किस, किस विधि को प्रोसेस को करके गुजरता है? तो पेट्रोल को शुद्ध करने के लिए आसवन के द्वारा शुद्ध किया जाता है, चुंबकीय विधि के द्वारा किया जाता है, क्रिस्टलन के द्वारा किया जाता है, या फिर प्रभाजी आसवन के द्वारा किया जाता है। तो पेट्रोल को जो शुद्ध करने का तरीका है वह क्या है? वह होता है प्रभाजी आसवन। क्लियर, प्रभाजी आसवन के द्वारा क्या होता है? पेट्रोल को शुद्ध किया जाता है। तो सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन डी।
चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, नॉकिंग का मुख्य कारण निम्न में से क्या है? नॉकिंग का तो ऑप्शन दे रखा है पूर्व प्रज्वलन, बाद में जलना, प्रज्वलन ना होना या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो नॉकिंग का जो मुख्य कारण होगा वह पूर्व प्रज्वलन होगा। क्लियर, पूर्व प्रज्वलन के कारण क्या होती है, नॉकिंग की कंडीशन जनरेट होती है। क्लियर, तो हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन ए पूर्व प्रज्वलन। नेक्स्ट क्वेश्चन, डीजल के शीघ्र जलने का मुख्य आधार होता है उसकी मात्रा, उसका ऑक्टेन नंबर, उसका सीटेन नंबर या फिर कोई नहीं। तो अगर हमारा डीजल शीघ्र जलने वाला है तो उसकी वह जो स्थिति होगी, वह जो आधार होगा वो क्या होगा, उसका cetane number. Cetane number के कारण वह शीघ्र ज्वलनशील होता है हमारा डीजल। तो अब सही आंसर होगा इसका ऑप्शन सी सीटेन नंबर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, वॉल्व किसकी सहायता से खुलती है? तो जो हमारे इंजन का वॉल्व होता है किसकी सहायता से खुलता है? Cam shaft, crank shaft, fly wheel या फिर टाइमिंग चेन। तो इसका सही आंसर होगा, तो वॉल्व जो होता है वह किसकी सहायता से खुलता है? वह खुलता है कैम सॉफ्ट के कारण सहायता से। क्लियर, कैम सॉफ्ट के सहायता से हमारा जो वॉल्व होता है इंजन का वो ओपन होता है। तो सही आंसर होगा इसका ऑप्शन ए कैम सॉफ्ट। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, कैम सॉफ्ट को शक्ति किससे मिलती है? जो कैम सॉफ्ट होता है हमारे इंजन का उसको शक्ति किससे मिलती है? क्रैक सॉफ्ट से, फ्लाई व्हील से, टाइमिंग चेन से या फिर सभी से। तो कैम सॉफ्ट को जो शक्ति मिलती है वो किससे मिलती है? उससे मिलती है क्रैक सॉफ्ट से। ठीक, किससे? क्रैक सॉफ्ट से। सही आंसर ऑप्शन ए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, पिस्टन और कनेक्टिंग रड को किससे जोड़ा जाता है? इंजन में जो पिस्टन होता है और कनेक्टिंग रड होते हैं उसको किसकी सहायता से जोड़ा जाता है? क्लियर, तो यहाँ पे ऑप्शन दे रखा है गजन पिन या फिर पिस्टन पिन या स्पाइडर पिन। तो गजन पिन, पिस्टन पिन या स्पाइडर, ये तीन ऑप्शन दे रखे हैं। चौथा ऑप्शन दे रखा है ए प्लस बी दोनों, ए और बी दोनों। तो जो पिस्टन और कनेक्टिंग रड होता है उसको गजन पिन और पिस्टन पिन दोनों की सहायता से जोड़ा जाता है। क्लियर, तो हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन ए और बी दोनों होगा। तो इसलिए हमारा ऑप्शन क्या सही हो रहा है यहाँ पे, ऑप्शन डी, गजन पिन और पिस्टन पिन। क्लियर, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्रैंक सॉफ्ट और कनेक्टिंग रड जोड़ते समय कौन सी बीयरिंग यूज़ की जाती है? क्रैंक सॉफ्ट और कनेक्टिंग रड इन दोनों को जोड़ते समय कौन सी बीयरिंग यूज़ की जाती है? ऑप्शन दे रखा है फ्लैट बीयरिंग, कॉनिकल बीयरिंग या टेपर बीयरिंग या फिर उपरोक्त सभी। तो क्रैंक सॉफ्ट और कनेक्टिंग रड <clears throat> इनको जोड़ते समय कौन सी फ्लैट बियरिंग का यूज़ किया जाता है? ऑप्शन ए फ्लैट बियरिंग हमारा सही आंसर होगा। क्रैंक सॉफ्ट और कनेक्टिंग रड को जोड़ते समय फ्लैट बियरिंग का प्रयोग किया जाता है। क्लियर, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। इंजन द्वारा किस स्ट्रोक में शक्ति उत्पन्न किया जाता है? इंजन के द्वारा किस में शक्ति जनरेट की जाती है? सक्शन में, कंप्रेशन में, एक्सपेंशन में या फिर एग्जॉस्ट में। तो इंजन के द्वारा किस स्ट्रोक में शक्ति उत्पन्न की जाती है? एक्सपेंशन में।
ठीक, सही आंसर होगा इसका ऑप्शन सी एक्सपेंशन। क्लियर। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। पिस्टन में कम से कम कितने रिंग होते हैं? तो हम बता दें जो हमारा इंजन होता है उसके पिस्टन में कितने कम से कम कितनी कितने रिंग होनी चाहिए? मिनिमम तीन रिंग होनी चाहिए। ऑप्शन दे रखा है वन टू थ्री फोर और फाइव, तो सही आंसर होगा तीन रिंग। क्लियर, सही आंसर है इसका ऑप्शन बी थ्री। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है। फ्यूल पंप चलाया जाता है, फ्यूल पंप को किसकी सहायता से चलाया जाता है? गियर से चलाया जाता है, चैन से चलाया जाता है, बेल्ट से चलाया जाता है या फिर सभी से। तो जो फ्यूल पंप होता है उसको किससे चलाया जाता है? उसको गियर से चलाया जाता है। क्लियर, सही आंसर होगा इसका ऑप्शन ए गियर से। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। ये परीक्षाओं की दृष्टि से देखिएगा, जो ये हमारी H E M M operator की होनी है, हैवी मशीन ऑपरेटर की जो परीक्षा होनी है उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है डीजल इंजन और पेट्रोल इंजन। इससे क्वेश्चन पूछा ही जाना है क्योंकि जो हमारा ऑपरेटर होता है उसको बेसिक नॉलेज तो होना चाहिए इंजन का। क्लियर। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। पेट्रोल इंजन में एयर फ्यूल कहाँ मिलता है? पेट्रोल इंजन में एयर फ्यूल कहाँ मिलता है? ऑप्शन दे रखा कंबशन चैम्बर में, कार्बोरेटर में, टैंक में या फिर सभी। तो जो पेट्रोल इंजन होता है उसमें एयर फ्यूल जो होता है वो कहाँ मिलता है? कार्बोरेटर में मिलता है। क्लियर, कार्बोरेटर में। सही आंसर क्या होगा? Option B carburettor. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। डीजल इंजन में एयर फ्यूल कहाँ मिलता है? अभी हमने बताया कि पेट्रोल इंजन में कहाँ मिलता है, कार्बोरेटर में मिलता है। अब पूछ रहा है डीजल इंजन में कहाँ मिलता है। इसमें ऑप्शन दे रखा कंबशन चैम्बर, कार्बोरेटर, टैंक और क्रैक केस। तो कार्बोरेटर में पाया जाता क्या? डी पेट्रोल इंजन में एयर फ्यूल मिलता है कार्बोरेटर में, और डीजल इंजन में जो एयर फ्यूल होता है वह मिलता है कंबशन चैम्बर में। क्लियर, कंबशन चैम्बर में पाया जाता है एयर फ्यूल डीजल इंजन में। सही आंसर इसका होगा ऑप्शन ए कंबशन चैम्बर। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। डीजल इंजन में कंबशन चैम्बर में डीजल किसकी सहायता से पहुंचाया जाता है? ठीक, अब क्या पूछ रहा है कि कंबशन चैम्बर में डीजल किसकी सहायता से पहुंचाया जाता है। ऑप्शन दे रखा है फ्यूल पंप, ए सी ए सी यांत्रिक पंप, रेडिएटर पंप या फिर ए और बी दोनों। तो डीजल इंजन में के कंबशन चैम्बर में डीजल जो है वह फ्यूल पंप और ए सी यांत्रिक पंप, इन दोनों की सहायता से पहुंचाया जाता है। क्लियर, ऑप्शन ए और ऑप्शन बी दोनों सही हैं, तो यहाँ पे ऑप्शन डी हमारा सही होगा, ए और बी दोनों। क्लियर। चलिए देखते हैं आज का अंतिम क्वेश्चन। सबसे अधिक हल्का और वाष्पशील द्रव ईंधन इनमें से कौन सा था? ठीक, तो सबसे हल्का और वाष्पशील पेट्रोल, डीजल, गैसोलीन या कोई नहीं। तो सबसे हल्का और वाष्पशील द्रव ईंधन कौन सा है? गैसोलीन होता है। क्लियर, तो सही आंसर होगा इसका ऑप्शन सी गैसोलीन। ओके, तो ये थी हमारी आज की क्लास जिसमें हमने डीजल इंजन या पेट्रोल इंजन के बारे में जाना, उसकी बेसिक फीचर्स जाने, बेसिक फंक्शंस जाने, ठीक ना।
तो ये जो हमारे ऑपरेटर की जॉब है उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है डीजल इंजन और पेट्रोल इंजन। इसको हम सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको कवर कराते चलेंगे। उसके परीक्षा के लिए बहुत दिन नहीं बचे हैं, इसलिए हम इसके एम सी क्यू लेकर आते रहेंगे। तो चलिए आप जुड़े रहिए हमसे, हमारी क्लास को का बेनिफिट लेते रहिए। चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया चैनल सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाली अपडेट आपको पहले मिलती रहे। ओके, चलिए मिलते हैं अगली क्लास में एक नए टॉपिक के साथ में, एक नए एम सी क्यू चैप्टर के साथ में। तब तक बने रहिए। Okay, thank you.